आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं Wipro Stock के बारे में। इस स्टॉक को डिस्कस करने का मुख्य कारण ये है कि इस समय इस स्टॉक में आप देखेंगे कि मल्टीपल रिजेक्शन के बाद जिस प्रकार से डबल कैंडल एक ही प्राइस पे कंसोलिडेट फॉर्म में दिखा है, व्यू काफी बुलिश है। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हमने इस स्टॉक में देखा कि काफी ह्यूज डिलीवरी बाइंग देखने को मिली नियर अराउंड 67% का, और उसके साथ ही टेक्निकली देखें तो इंडेक्स के कंपैरेटिवली ही ट्रेड होते हुए दिख रहा है। इसके चार्ट को देखें तो इस समय एक डाउन ट्रेंड के बाद जो ट्रेड लाइन है उसको ब्रेक डाउन जब तक नहीं करता है तब तक शॉर्ट करने से बचे। ऑलरेडी स्टॉक काफी करेक्ट हो चुका है और जिस प्रकार से अमेरिका में मैनेजमेंट के स्ट्रेंथ को लेकर के कंपनी ने कदम उठाई है, यहां से 420 टू 430 तक के लेवल दिखेंगे, यानी इजीली 30 रुपीज तक के गेन इस स्टॉक में विद इन मैक्सिमम 2 मंथ के ड्यूरेशन में दिख सकता है विद स्टॉप लॉस बिलो 374।